दिव्यांग कल्याणकारी N A W P H NAWPH National Association for Welfare of the Physically Handicapped N A W P H Amravati एक अग्रणी गैर सरकारी संगठन है, जो विभिन्न क्षमताओं वाले व्यक्तियों के कल्याण के लिए समर्पित रूप से काम कर रहा है। इस एसोसिएशन की स्थापना क्षेत्र के कुछ समान विचारधारा वाले सामाजिक कार्यकर्ताओं के प्रयासों से जनवरी उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी और 16 जनवरी 1985 को पंजीकृत किया गया था। अमरावती शहर के प्रसिद्ध chartered accountant Shri Chandrakant Kaloti, accountant Shri Vijay Narayan Srivastava, Shri Ramrao Poke, Shri Sudhakar Poke, Shri Dilip Dhote, Shri Kishore Vaidya आदि कुछ समान विचारधारा वाले कार्यकर्ताओं के सहायता से हमने विदर्भ के नामी गिरामी व्यक्ति तथा दानशूर व्यक्तियों की मदद से नौफ की स्थापना की है। हमें समय समय पर गणमान्य राजकीय पुढारियों से भी प्रोत्साहन प्राप्त होता रहा है। नौफ की कल्याणकारी नीतियों के और गतिविधियों के मुख्य आधार स्तंभ बने हैं उच्च शिक्षित डॉक्टर शिशिर कुमार मोहपात्रा और डॉक्टर अनिल धवले, जिन्होंने विशेष शिक्षा में पीएचडी की उपाधि प्राप्त कर अपना खास मकाम बना लिया है। इनके अलावा भी कई वर्षों से उनके साथ जुड़े हुए और अपना जीवन इसी क्षेत्र में व्यतीत करने का निश्चय किए हुए सेवाभावी कर्मचारी वर्ग इस संस्था की गतिविधियों में अपना अपना योगदान दे रहे हैं। हमारे जागरूक माता पिता और शुभचिंतकों के बल पर आज हम समर्थ हुए हैं ताकि हमारे इलाके के शहरी, निमशहरी, ग्रामीण तथा आदिवासी क्षेत्र में कोई भी अपाहिज बच्चा शिक्षा या प्रशिक्षा प्राप्त करने से वंचित न रह जाए। आज तक हमारे उद्देश्य को लगातार ध्यान में रखते हुए दिव्यांगों में सर्वांगीण परिवर्तन लाना, शैक्षिक प्रशिक्षण और पुनर्वास सेवाएं प्रदान करना, तकनीकी शिक्षा का अवसर प्रदान करना, सामाजिक, आर्थिक और उपयोगी उत्पादक जीवन की यात्रा को उजागर करना, विकास की दौड़ की मुख्य धारा में लाना और राष्ट्रीय विकास में हिस्सेदारी करने में सक्षम बनाना, इनमें हम अग्रसर हो रहे हैं और आप ही की सदिच्छा के बल पर भविष्य काल में भी हम कामयाब होंगे। आने वाली पीढ़ियों को इस विचारधारा से उन्नत होने का मौका मिलता ही रहेगा, यह हमारा विश्वास है। कोशिश करते रहना हमारा कर्तव्य धर्म है और कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। हमारे इस ध्येय प्राप्ति की ओर बढ़ते हुए हमारी संस्था को प्रतिष्ठित सर्वश्रेष्ठ संस्थान पुरस्कार विकलांगता के क्षेत्र में 2013, सामाजिक न्याय और विशेष सहायता विभाग, महाराष्ट्र राज्य और शाहू फुले अंबेडकर समाज भूषण पुरस्कार पुरस्कार माइनस दो हज़ार उन्नीस प्राप्त हुए हैं। आपका स्वयं सेवी योगदान हमारे इस कार्य को ऊंचाई तक ले जाएगा।
इस धारणा के साथ आपके सामने कुछ पंक्तियां और चलचित्र समाज के सभी वर्गों को जागरूक कर NAWPH को अनुदान देने हेतु प्रवृत्त करने के लिए आपके सामने पेश कर रहे हैं। पराये को अपनाना आसान नहीं होता। जब कभी दूसरे के बच्चे को संस्थापक की जिम्मेदारी पर संस्था में दाखिल किया जाता है तो उनकी जिम्मेदारी कई गुना बढ़ जाती है। जैसे कि बच्चे का प्यार दुलार के साथ लालन पालन, आहार विहार, स्वास्थ्य तथा आरोग्यदायी वातावरण, मानसिक आरोग्य, खेल कूद की सुविधाएं, योग्य शिक्षा के साथ उनके अंदर कुतूहल, जिज्ञासा और बुद्धिमत्ता के विकास की संधि, शिक्षा ग्रहण करने हेतु उचित साधन सामग्री उपलब्धि और निर्मिति, ज्ञान ग्रहण के साथ साथ व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास होने योग्य वातावरण आदि, जिसके फलस्वरूप वे स्पर्धात्मक जीवन जीने योग्य बने, ताकि वे आत्मविश्वास के साथ स्वावलंबी होकर आत्मसम्मान पूर्वक जीवन जीने की राह अपनाएं और समाज के आम व्यक्तियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल सके। सब अपाहिज बच्चे एक जैसे नहीं होते हैं। उनके लिए शैक्षणिक, वैयक्तिक और सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास प्रक्रिया हर एक के क्षमता के अनुसार भिन्न भिन्न होती है। इस प्रक्रिया में सहभागी पर्यवेक्षक, शिक्षक, कुशल तथा अकुशल कर्मचारी वर्ग बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। समय समय पर उन्हें नए नए तरीके सीखने, सिखाने और आजमाने पड़ते हैं, जिससे वे बाल मानसशास्त्र का उपयोग कर उन्हें यशस्विता की राह पर अग्रसर बनाने में समर्थ हो सके। इस प्रक्रिया से गुजरते समय हर कदम पर जरूरत होती है सेवाभावी वृत्ति से स्वेच्छापूर्वक दान देने वाले दाताओं की और स्वयंसेवकों की, क्योंकि रुपए पैसे के बगैर हर सुविधा देना वो भी कुशलता और निपुणता के साथ नामुमकिन है। जीने का नया सहारा। लेकिन जब माँ बाप को पता चलता है कि अपनी संतान अपाहिज है तो उनके जीवन की सारी उम्मीदों पर पानी फिर जाता है, जिससे वह निराशा की गर्द में डूब जाता है। ऐसे में कौटुंबिक स्थिति हालांकि की हो तो भगवान ही मालिक है। माँ तो अपने कलेजे के टुकड़े को अपने से अलग करना ही नहीं चाहती है। सेवाभावी व्यक्ति सोचते हैं, नाजुक सा फूल है तू, किसी और के चमन का, मुरझाए ना फूल कहीं। गरीबी की थपेड़े झेलते हुए या विकसित होने की संधि प्राप्त न होने से कभी उनकी यह आस न टूट जाए, माता पिता के आशीष का साथ न टूट जाए, कहाँ जाएंगे यह मुकद्दर के मारे, यह बुझते दिए टिमटिमाते सितारे। विदर्भ के ग्रामीण तथा आदिवासी दिव्यांगों को सहारा देकर उनका जीवन विकसित करने का हमारा संकल्प है। आपका स्वयंसेवी योगदान हमारे इस कार्य को ऊंचाई तक ले जाएगा। NAWPH द्वारा इसी उद्देश्य पूर्ति करने हेतु निम्नलिखित उपक्रम विकसित किए हुए हैं।
एक, नागपुर के कर्णबधिर विद्यार्थियों के लिए पाठशाला जहां हर वर्ष 50 विद्यार्थियों को शिक्षा का लाभ प्राप्त हो रहा है, जहां दृष्टिबाधित व्यक्तियों के लिए और कर्ण बधिर व्यक्तियों के लिए विशेष शिक्षक प्रशिक्षण केंद्र सन 1990 से चलाया जा रहा है, जिससे लाभान्वित कई सारे शिक्षक सरकारी नौकरी पाने में समर्थ होकर अपना योगदान दे रहे हैं। दो, आदिवासी विभाग चीखलदरा, अंध व्यक्तियों के लिए रहिवासी पाठशाला सन उन्नीस सौ इक्यानवे से, जिसका लाभ हर साल नब्बे विद्यार्थियों को प्राप्त हुआ है और आज वहां दसवीं कक्षा तक पढ़ाई प्राप्त करने की सुविधा मौजूद है। संस्थान ने इस गतिविधि को देश में एक मॉडल के रूप में बनाने की योजना बनाई है, क्योंकि यह राज्य में दृष्टिबाधित जनजाति के छात्रों के लिए एकमात्र स्कूल है। सभी आवश्यक सुविधाओं से सुसज्जित, जैसे शैक्षिक सुविधाओं, व्यावसायिक शिक्षा विंग, कंप्यूटर शिक्षा के लिए सेटअप, कला और शिल्प, पुस्तकालय सेवाएं, संगीत और विज्ञान निर्देशों के लिए प्रयोगशाला आदि है। तीन, व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्र वीटीएसडी अमरावती, जहां अपंग व्यक्तियों के लिए कारपेंटरी, टेलरिंग तथा कटिंग, वेल्डिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स तथा radio servicing, DTP operating, computer training आदि प्रशिक्षण देकर अपंगों को प्रमाण पत्र दिए जाते हैं, जहां हर वर्ष साठ दिव्यांगों को प्रशिक्षित कर अपने जीवन में रोजगार प्राप्त करने योग्य प्रशिक्षित किया जाता है, जिसके द्वारा कई सारे दिव्यांगों का सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास करने हेतु उन्हें रोजगार तथा स्वयं रोजगार प्राप्त करने के मौके प्राप्त हो रहे हैं। चार, ब्रैल लिपि में दृष्टिबाधितों को पढ़ने योग्य किताबें छपाई केंद्र सन 2019-20, जिसके द्वारा आज तक पाठ्यक्रमिक किताबें तथा साहित्य निर्मिति कर उन्हें दृष्टिबाधितों को मुफ्त वितरित किया जा रहा है। पाँच, रहिवासी पाठशाला दरियापुर 2010 से हर वर्ष 30 दृष्टिबाधित बालकों को पहली कक्षा से पांचवीं कक्षा तक शिक्षित कर रहा है। इनके अलावा NAWPH द्वारा अपंग कल्याण साधने हेतु निम्नलिखित गतिविधियां भी कार्यान्वित की जा रही है। एक, अमरावती जिले के आदिवासी विभाग मेलघाट में दिव्यांगता के बारे में समाज को जागरूक कर उनका शैक्षणिक और सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास साधने हेतु सीबीआर प्रोजेक्ट, जिसके तहत दिव्यांग विद्यार्थियों को अपने ही इलाके में काउंसलिंग कर शिक्षा तथा प्रशिक्षा देकर अपने व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करने की संधि प्राप्त की जाती है। दो, सेवाभावियों को अपंग कल्याण कार्यों के लिए प्रेरित करने हेतु उन योगदान दाताओं तथा सेवाव्रतियों का सम्मान करने हेतु ठोंबरे गुरुजी राष्ट्रीय पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया जा रहा है। तीन, दिव्यांगों के लिए खेल कूद प्रतियोगिताएं समय समय पर आयोजित की जा रही है।
जिससे वे राज्य तथा राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित होने वाली प्रतियोगिताओं में सहभागी हो रहे हैं। चार, दृष्टिबाधित बच्चों के लिए ब्रेल लिपि लेखन तथा वाचन प्रतियोगिताएँ। पाँच, दिव्यांगों के सांस्कृतिक तथा अंगभूत कलागुणों का विकास करने हेतु विविध प्रतियोगिताएँ। छः, विद्यार्थियों को गायन और वाद्य संगीत का प्रशिक्षण देकर प्रोत्साहित किया जाता है। सात, दृष्टि और श्रवण बाधित छात्रों को कंप्यूटर शिक्षा देने हेतु संस्थान ने अपनी स्वयं की कंप्यूटर लैब स्थापित की है। आठ, संस्थान में एक पुस्तकालय है जिसमें छात्रों और शिक्षकों के लिए एक हजार से अधिक पाठ्य और संदर्भ पुस्तकें उपलब्ध हैं। नौ, दृष्टिबाधित छात्रों और व्यक्तियों के लिए एक ब्रेल लाइब्रेरी है जिसमें ब्रेल में एक हजार एक सौ से अधिक पाठ्य और संदर्भ पुस्तकें शामिल हैं। दस, हमारी संस्था से शिक्षित प्रशिक्षित विद्यार्थियों का सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास साधने में हमारी कोशिशें जारी है। अपने जीवन में अचानक दृष्टिहीनता का सामना करने वाले हमारे क्लाइंट्स शुद्ध उपदेश पाकर और प्रशिक्षण पाकर अपने जीवन में रोजगार पाने में समर्थ हुए हैं, जैसे कि कुमारी हर्षा ढांडे जो वाणिज्य शाखा में पदवी प्राप्त करने के उपरांत अपनी दृष्टि गंवा चुकी है। वह और उसकी बड़ी बहन आज विशेष शिक्षक का प्रशिक्षण प्राप्त कर सरकारी स्कूल में शिक्षक के पद पर नियुक्त होकर अपनी जिम्मेदारियां निभा रही है।
डॉक्टर विलास लोखंडे जो अपना डॉक्टरी व्यवसाय करते हुए प्रौढ़ावस्था में दृष्टि गवा चुके थे, वे आज शुद्ध उपदेश पाकर और NAWPH में शिक्षा लेने वाले दृष्टिबाधितों को देखकर आज अपने जीवन में यशस्वी बीमा एजेंट बने हुए हैं।
श्रीमती सरला जोशी जो बाल्यावस्था से अपनी दृष्टि गंवा चुकी थी, वह विशेष शिक्षक का प्रशिक्षण प्राप्त कर चीखलदरा की स्कूल में शिक्षक पद प्राप्त कर अपने जीवन में स्थापित हो चुकी है।
श्री सारनाथ गैडम भी दृष्टिहीनता के बावजूद विशेष शिक्षक का प्रशिक्षण प्राप्त कर चीखलदरा की स्कूल में शिक्षक पद की जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। तो इससे भी ऊपर की कड़ी साबित हुई है श्री माधव तायडे के रूप में, जो NAWPH से शिक्षा प्राप्त करते हुए और अपना करियर स्थापित करते हुए आज अमरावती के कलेक्टर कार्यालय में आज सेल्स टैक्स इंस्पेक्टर पद पर आसीन है। वे संगणकीय ऑपरेशन में माहिर माने जाते हैं।
आज मेलघाट का आदिवासी अपल दृष्टि अविनाश कासदेकर हमारी संस्था से शिक्षण पूरा करते हुए इंजीनियरिंग की शिक्षा ग्रहण करने की कोशिशों में जुटा है।
सन उन्नीस सौ सैंतालीस में अपने देश के आज़ादी के उपरांत जब अपने देश में अंध कल्याण के क्षेत्र में योगदान देने वाली संस्थाएं बहुत ही सीमित स्तर पर उपलब्ध थी।
तब किसी छोटे से गांव में रहिवासी आम आदमी को अपने घर में जन्मे हुए दृष्टिबाधित बालकों को सिखाना और उनके व्यक्तित्व का विकास करना असंभव सा लग रहा था। तब शुभचिंतकों की सलाह अनुसार उस माँ बाप को अपने ही कलेजे के टुकड़े को अपने आप से दूर कर किसी दूरस्थ निवासी स्कूल में रखना पड़ा। सिर्फ धुंधली सी आशा की किरण थी कि मेरा बच्चा पढ़ लिख कर अपना जीवन सफल बनाएगा। ये तो ऊपर वाले की मेहरबानी थी कि वे बच्चे दृष्टिबाधित होने के बावजूद बुद्धिमान थे। उनको प्राप्त हुई सेवा कार्य से वे दिन ब दिन तरक्की कर सीढ़ी दर सीढ़ी सफलता की प्रादान पर आसीन होते गए और उन्होंने आत्मसम्मान के साथ स्वावलंबी होकर सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास प्राप्त करने में सफलता प्राप्त कर ली। वे आज विदर्भ के इलाके में दिव्यांग कल्याण के कार्यों में विशेषज्ञ बनकर समाज में अपना उच्च स्थान ग्रहण कर चुके हैं। यह संक्षिप्त कहानी है पोकले बंधुओं की, जो आदरणीय श्री केशवराव भगवंतराव ठोंबरे गुरुजी के आदर्श और सेवाभावी वृत्ति से प्रेरित थे। उन्होंने संसार में प्रतिष्ठा प्राप्त कर ऐसा कार्य प्रारंभ किया जिससे नींव रखी गई आदिवासी, ग्रामीण और नीम शहरी कस्बे में अपंग कल्याण के क्षेत्र में योगदान देने वाली National Association for Welfare of the Physically Handicapped की। इरादा था कि इन विभागों में जन्मे किसी भी अपाहिज बालक को नहीं गुजरना पड़े उस दर्द भरे एहसास का, मुश्किलों का, कठिनाइयों का और अपने इलाके से दूरस्थ जगह जाकर शिक्षा प्राप्त करने का। जब हमने इस कार्य की शुरुआत की थी तब हमारे पास तो कुछ भी नहीं था। हमें एक चटाई और एक टाइपराइटर भाड़े के रूम में रखकर काम करना पड़ा। हमारे कई सारे कर्मचारी दिन रात मेहनत करते हुए अल्प मानधन पर सेवा में जुटे रहे। बहुत बार तो वे हस्त लिखित पत्र लिखकर जगह जगह भेज रहे थे। हमारे कई सारे ऐसे ही सेवा भावी कर्मचारी आदिवासी इलाकों के पाड़े पाड़े, कस्बे कस्बे, गांव गांव में जाकर दिव्यांगों को ढूंढते थे। उनके माता पिताओं को और परिवार वालों को समुपदेशन कर बच्चों को संस्थान में दाखिल करने के लिए प्रवृत्त करते थे। उन्हें भरोसा देते थे कि हम आपके बच्चों को सही ढंग से देखभाल करते हुए पढ़ाएंगे, सिखाएंगे और ऐसे विकसित करेंगे कि वे कल स्वावलंबी होकर अपना स्वयंपूर्ण सम्मानपूर्वक जीवन जीने के काबिल होकर कल वे आपका भी सहारा बन सकते हैं। ऐसे कड़ी मेहनत कर उन्होंने आदिवासी विभाग के कोने कोने में जाकर अपनी भूख प्यास को सहते हुए, अपना पसीना बहाते हुए कड़ी मेहनत के साथ दिव्यांग बच्चों को इकट्ठा करने का अपना वादा पूरा कर दिखाया।
और उनका वादा पूरा करने की कोशिश हमारी व्यवस्थापकीय समिति अविरत ढंग से मेहनत कर पूरा करती रही। यहीं पर हम अपने इलाके के आदिवासी तथा ग्रामीण रहिवासियों का विश्वास प्राप्त करने में समर्थ हो गए। हमारे संस्था के विकास के पथ पर अग्रसर होते हुए जब हमें इमारतें खड़ी करने के लिए और पढ़ने वाले छात्रों को सेवा सुविधाएं निर्मित करनी थी, जो अपने देश में एक मॉडल बनकर देश के कोने-कोने में ऐसी ही संस्थानों को विकसित करने की प्रेरित करता रहे। इनके इस सराहनीय कार्य को हमारे इलाके के दिव्यांगों के लिए जारी रखना ही चाहिए। ये कर्णबधिर, ये विकलांग, ये मानसिक दृष्टि से अपाहिज, ये गरीब, ये आदिवासी सब हैं जरूरतमंद। इनके जीवन विकसित करने के लिए चाहिए शिक्षा, प्रशिक्षा और विकसित होने के मौके। क्या हम इन सबको अपने अपने नसीब के सहारे छोड़ दे और हमारे ही समाज को विकसित होने से रोक दे? इनके जीवन में आई हुई इस जीवन जीने की आशा की ज्योत को प्रज्वलित करने हेतु हाथ बटाना है, तो इसे जलाए रखने के लिए आवश्यकता है धनदाताओं की, स्वयं सेवावृत्ति से मदद करने वाले स्वयंसेवकों की, शुभचिंतकों की और जागरूक समाज की। आप हमारे कार्यों के बारे में जानकारी H T T P S colon slash slash N A W P H N D A dot O R G slash इस वेबसाइट द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। आप हमसे संपर्क साध सकते हैं N A W P H N D A at G M A L dot com email द्वारा और हमारे संपर्क क्रमांक है नौ अरब सैंतीस करोड़ एक लाख आठ हजार दो सौ अठारह, आठ अरब अड़तालीस करोड़ तीस लाख उनतालीस हजार आठ सौ नब्बे, नौ अरब इक्यावन करोड़ उन्नीस लाख उन्नीस हजार पाँच सौ चौबीस, नौ अरब सैंतीस करोड़ एक लाख बयासी हजार आठ सौ नवासी, नौ अरब बयालीस करोड़ उनतीस लाख पंद्रह हजार एक सौ। हमारे कार्यों को आप प्रत्यक्ष रूप में देख या परख सकते हैं। ऐसी सेवा सुविधाएं जरूरतमंद दिव्यांगों को देना दिन ब दिन बढ़ती हुई महंगाई से मुश्किल होते जा रहा है। अधिक से अधिक अनुदान जुटाने में आप सभी दयावान सेवाभावियों का सहयोग जरूरी है। साथ ही हाथ बढ़ाना, समाज को अपंग कल्याण के कर्तव्य के बारे में जागरूक करना, ज्ञानयज्ञ प्रज्वलित करते रहना। ज्योत से ज्योत जगाते चलो, ज्ञान की गंगा बहाते चलो। आपका सहयोग ही हमारी ताकत है।